हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज ये मेरे चैनल का पहला वीडियो है, तो मैंने सोचा पहला वीडियो क्यों ना हम अपने पहाड़ की जो कढ़ी बनती है उससे शुरू किया जाए। इसे लोकल भाषा में झोली कहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने लिया थोड़ा सा बेसन, हल्दी, मिर्च और नमक। इन सबको हम अच्छे से फेंट लेंगे। पहाड़ों में इसमें थोड़ा सा आटा भी मिलाया जाता है, लेकिन हम अभी खाली सिर्फ बेसन से बनाएंगे। बस ये अच्छे से घुल जाए एक बार, फिर हम एक लोहे की कढ़ाई लेंगे। लोहे की कढ़ाई में अब हम थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे। फिर हमने थोड़ा मेथी दाना डाल दिया और ये रहा जीरा। और अब ये जो बारीक से दाने दिख रहे हैं, इन्हें हम जख्या या जेख्या कहते हैं। ये कढ़ी में बहुत अच्छा स्वाद देते हैं। अब जो सबसे दुर्लभ तड़का है ना, उसका नाम है फरण। फरण जो है वो ऐसी जगह पे उगता है जहाँ साल के आठ से छः महीने बर्फ़ पड़ी रहती है। और हमारे पास ये फरण जोशीमठ मलारी से आया है, जिसे मेरी दीदी ने दिया है। अब हम इस तड़के में जो हमने पेस्ट तैयार किया था बेसन का, वो डालेंगे। हमारे यहाँ पे जो ट्रेडिशनल कढ़ी बनती है उसमें क्या होता है, पहले बेसन को अच्छे से पकाया जाता है। आपको अगर थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो और पानी ऐड कीजिए और इसे अच्छे से पकने के लिए छोड़ दीजिए। इसे पकने में मुश्किल से चार से पाँच मिनट लगेंगे। अब मैंने इसमें थोड़ा सा और पानी डाल दिया है ताकि ये अच्छे से पक जाए और बहुत गाढ़ा होने की वजह से नीचे ना चिपके। ये लीजिए, ये पक के तैयार हो चुका है। अब बारी है इसमें दही या छाछ मिलाने की। हमारे यहाँ इसे छाछ से भी बनाया जाता है, लेकिन अभी मेरे पास ये घर की बनी हुई दही है। इसे बहुत ज़्यादा नहीं फेंटना है, इसे थोड़ा दही दही सा ही रहने देना है। ये देखिए, ये जा चुका है। और इसकी एक ख़ास बात है, दही जाते ही ये कढ़ी बिल्कुल नहीं फटेगी। वैसे अक्सर देखा जाता है कढ़ी फट जाती है। अब इसे एक दो बार अच्छे से चला देना। आपको अगर ये गाढ़ी लग रही है तो थोड़ा पानी और मिला सकते हैं और इसे फिर पकने के लिए थोड़ी देर छोड़ देना है। मैंने भी थोड़ा सा इसमें पानी और मिला दिया है। इस कढ़ी की ख़ास बात यह है कि ये जल्दी बन के तैयार हो जाती है। अब हम कढ़ी को पकने देते हैं और इधर लहसुन का पेस्ट तैयार करते हैं। वैसे लहसुन को सिलबट्टे में पीसा जाता है, लेकिन मैंने इस अदरक कूटने वाले में इसे दरदरा पीस लिया है। आप चाहें तो इसे बारीक भी पीस सकते हैं, लेकिन मैंने इसे दरदरा ही रखा है। और अब मैं इसे इस चम्मच की सहायता से उबलती हुई कढ़ी में डाल दूँगी।
मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन हमारे यहाँ जो भी कढ़ी बनती है उसको जब वो उबल रही होती है तभी लहसुन डाला जाता है। इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अब मैं फिर से इसे पाँच से सात मिनट उबलने के लिए छोड़ दूँगी और आंच इसकी सिम पे रखूँगी। फिर ये पकने के बाद कुछ कुछ ऐसा दिखेगा, बिल्कुल मलाईदार। अब लास्ट में एक सीक्रेट सी चीज़ जो इस कढ़ी की जान है, वो है kheera या फिर ककड़ी। इसे मैंने एक कटोरी के करीब कद्दूकस कर लिया था और ककड़ी डालने से ये कढ़ी टेस्टी और हेल्दी दोनों हो जाती हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा धनिया पत्ती डालेंगे और इसे फ्लेम बंद करके अलग रख देंगे। इसे अब हम एक तरफ रख देते हैं और तड़का बनाते हैं। तड़का बनाने के लिए हमने फिर से एक तड़का पैन लिया है। अब हम इसमें बहुत थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे और इसके गर्म होने के बाद इसमें फ़रन डालेंगे। और इसमें आग ना गलती से लगी है, आप ऐसा ना करें वरना थोड़ा टेस्ट ना ख़राब हो जाएगा। और ये हमारी कढ़ी या झोई बनके तैयार हो चुकी है। इसे हमने Uttarakhand के पारंपरिक तरीके से ही बनाया है और अगर आप Uttarakhand से हो तो आपको इसका टेस्ट ज़रूर याद आ गया होगा। और अब बारी है प्लेटिंग की। ये रहे हमारे पिंक चावल, जो कि पहाड़ी चावल होते हैं। क्योंकि ये पहाड़ी खाना है तो हम इसे पहाड़ी तरीके से ही परोसेंगे, हम इसे थाली में खाएंगे। ये हमने कटोरी में कढ़ी ले ली और सलाद के लिए मैंने kheera, प्याज और मिर्च रखी है, जो कि हम उसी थाली में लेंगे, क्योंकि पहाड़ी लोग जितने सिंपल होते हैं ना, खाना भी उतना ही सिंपल होता है। और ये लीजिए, हमारे झोली भात की थाली बिल्कुल बनके तैयार है। ये देखिए, एक सिंपल और बहुत टेस्टी खाना जो कि सिर्फ आपको Uttarakhand के पहाड़ी ज़िलों में खाने को मिलेगा। और आप जब भी पहाड़ आएँ तो प्लीज़ ये खाना ज़रूर ट्राई कीजिए, आप इसका स्वाद हमेशा याद रखेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।